अलो फ्रेंड मैं डाक्टर जितेंद्र मोहन रोटका जौनपुर्च मुबाइल नंबर 91-4-4-4-1-0-6 इन्जानबे 35-6-7-3-7-4-4-3-3-6-4-5-4-5-4-2-4-6 पाकस्थली अक्रित आजिके जिन रोगों में नक्स वोमिका 200-45 कारगर रहती है उसके कारणों पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए अनभों में असिद्ध हो चुका है कि माधर पदार्थों के सेवन ब्यबिचार अधिक दवा के सेवन फिल्ताओं लगाताथ पैट कर काम करने बठारात्री जागरण से होने वाले रोगों में नक्स वो मिकाल आपकारी रहती वो ऐसे सभी मामलों में एक आम बात यह होती है मलांतर के मलांतर माने एनस के लच्छन पहले से मौजूद रहती सिर्व पीट के दर्दों पर भी या राम बान दवा सिद्ध होती सिर्व दर्द अनेक बार आमासे के विकारों के कारण भी होता जैसे आईरिस वर्थ सिर्दर्द के साथ उल्टी मालों होने अता ऐसी स्थिती में नक्स वोमिका 200 दर्द की प्रकित के ध्या अस्थान पर कम ज्यादा होने वाले लच्छन सटीक दवा के चुनाव में सायक सावित उत्धे हैं मानसिक स्रम प्रोध विरक्त खुली हवा विप्रीद पल्सा टिला है अपोजित दवा टू अंडर पांच गुने एक लाज गुआड गुनगुना पानी लेने बहुत अच्छा पायदा करती है सुबह लगज जागने पर भोजन के बाद फराप के सेवन आमासे अमलता धूप में जाने जुकने प्रकास और आवास से आँखें खोलने वबंद करने पर गिलासी जीवन ज्यादा मसालेदार भोजन कुपानी मौसम नसीले पदाट तथा हस्त मैथुन मस्टर्बेशन करने पर कप्च की सिकायश से बवसीर भरने पर सिर्दर्द होता है इस्तकारदर्द मस्तक के किसी एक भाग में या एक भाग से शुरू होकर दूसरे भाग तक जाने वाला होता है कितनी ही बार व्यक्ति को समझ में ही नहीं आता कि दर्द कहा हो रहा है और वह सारे सिर में तेज धर्द की सिकायश करता है इस प्रकार कमर में होने वाली पीडा भी विचित्र होती है बिस्तर पर लेटने वो या करवट लेने पर दर्द होता और रोगी को उठा कर बैठाना पड़ता हड़े होने या सरीर को गुमाने पर भी दर्द उभरता सलफर दवा 200 पांच गूंद एक गिलास बॉयर्ड गूंगुन पानीम लेने से बहुत जल्दी पाद हो ज़ता बैठने पर होने वाले दर्द में कोबाल्टम पलसा तिला रस्टाक्स 200 जिंकम देना चाहिए जिंकम बैठने पर होने वाले दर्द में हर्कुलस हिच की भाद एस्कुलस हिप हर्कुलस हिप की भाद बवासीर उभरतने के समय भी एस्कुलस हिप 500 की दवा कितनी हिबाब या दर्द उभाज जाता एस्कुलस का दर्द जुकने पर बढ़ता हस्त मैथुन के कारण होने वाले पीट दर्द में कोबाल्टम बैठने पर दर्द बढ़ता है इस्टेफिस एक ग्रिया रात में लेटने पर दर्द बढ़ता है नक्स वोमिका लाब दायक रहती है मेरु धंड जती तंचुओं और ज्यान तंचुओं पर नक्स वोमिका की क्रिया का ब्यापक वढ़न अनेक उस्तकों में मिल जाता है नक्स वोमिका के बारे में हमने यहां जितनी चर्चा की उसे पढ़कर कोई पाठक इस भरम में पढ़ सकता है कि हमने इस के छेत्र को संक्चित कर दिया जो वास्तों में साथ सत्य नहीं है हमने तो केवल इस आउसद के मुख्य गुणों तथा विसिस्ट लच्छडों पर प्रकार डाला विस्तरित जानकारी के लिए एक और मेटेरिया मिटका की आउसकता पड़ेगी कि किस्तों के पास प्राया दो प्रकार के रोगी आते हैं पहले ऐसे कि उनको प्रकित वा लच्छडों को देखकर कि किस्तक आउसद का चुनाओ कर सकता है तथा दूसरे वे जिनके लच्छडों को पाचान पाना दाक्टर के लिए मुस्किल होता है ऐसे स्थिती में दवा के लच्छडों के साथ साथ रोगी के लच्छडों को मिला कर सही दवा का चुनाओ किया जाना चाहिए मगर प्राया है रोगी में कोई ने कोई लच्छड इतना अस्पश्ट होता है कि वह चिपा नहीं रह पाता तब उस लच्छड के आधार मान कर तता परिक्षा लच्छड के साथ रोगी का लच्छड मिला कर दवा देनी पड़ती है कर देवाद दोस्तों नमस्कार